नमस्कार दोस्तों, मौसम पूर्वानुमान चैनल में आपका स्वागत है। आज 31 जुलाई 2024 की मौसम रिपोर्ट और अगले 9 दिनों के लिए सटीक मौसम पूर्वानुमान। फिलहाल झारखंड, छत्तीसगढ़, बिहार के दक्षिण मध्य भागों और उत्तर प्रदेश के दक्षिण पूर्वी हिस्सों पर एक मजबूत सिस्टम बना हुआ है। इस मौसम प्रणाली के कारण आज वहां बारिश की गतिविधियों को देखें, पूरा वीडियो देखें और लाभ उठाएं। इसका मतलब है कि झारखंड, छत्तीसगढ़, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, उत्तर तेलंगाना, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में आज भारी बारिश की गतिविधि देखने को मिल सकती है। तूफान की गतिविधियां देखी जाएंगी। यह मानसून की अक्षीय ट्रफ लाइन का अभिसरण है। वर्तमान में उत्तर प्रदेश के दक्षिण पूर्वी भागों और मध्य प्रदेश के पूर्वी भागों, विशेषकर झारखंड, छत्तीसगढ़, ओडिशा में दो अलग अलग हवाओं का अभिसरण सक्रिय है। इसके चलते आज व्यापक स्तर पर मध्यम बारिश और हल्की बारिश की गतिविधियां होने की उम्मीद है। लेकिन मौजूदा पूर्वानुमानों के आधार पर झारखंड, छत्तीसगढ़ और ओडिशा समेत उत्तर प्रदेश के कई हिस्सों में भारी बारिश होने की आशंका है। पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश के दक्षिण दक्षिण पश्चिम भाग से शुरू होकर मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, ओडिशा के उत्तर पूर्वी भाग तक व्यापक गरज के साथ बारिश होने की संभावना है और राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक के अधिकांश स्थानों पर बादल छाए रहेंगे। तेलंगाना, मध्य प्रदेश। इस बारिश की घटना की गति के आधार पर हम अनुमान लगा सकते हैं कि अगले 24 घंटों में किन क्षेत्रों में बारिश होगी। इसके आधार पर अगले 24 घंटों के दौरान इसके उत्तर उत्तर पश्चिम दिशा की ओर बढ़ने की संभावना है और महाराष्ट्र और कर्नाटक पर दक्षिण पश्चिम मानसून को मजबूत करना जारी रहेगा। शाम के समय उत्तर प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, ओडिशा, झारखंड, मध्य प्रदेश के दक्षिण पश्चिमी हिस्सों में गरज के साथ बारिश होगी और व्यापक स्तर पर बारिश होगी। आगे अगस्त के पहले और दूसरे दिन की मौसम रिपोर्ट है, जिसके आधार पर उत्तर प्रदेश, झारखंड और बिहार, छत्तीसगढ़ के दक्षिणी हिस्सों में दो अलग अलग वायु अभिसरण यानी मानसून ट्रफ बनी हुई है। लाइन उत्तर प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड और पश्चिम बंगाल में बारिश की गतिविधि तेज होगी। मध्य बिहार और राजस्थान के पूर्वी हिस्सों से लेकर छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, ओडिशा तक कई जगहों पर मध्यम बारिश की गतिविधि होने की संभावना है और यह मजबूत मौसम प्रणाली महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, उत्तराखंड तक मजबूत दक्षिण पश्चिम मानसून का कारण बनेगी। इसके चलते महाराष्ट्र में बारिश की गतिविधियां व्यापक रूप से बढ़ने की उम्मीद है। वहीं राजस्थान, गुजरात में बादल छाए रहने का अनुमान है। इस घटना के आज पंजाब, हरियाणा,दिल्ली, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश के पश्चिम उत्तर पश्चिम क्षेत्र तक पहुंचने की उम्मीद है। आगे अगस्त के तीसरे दिन की विस्तृत मौसम रिपोर्ट है, मौसम का मिजाज वैसा ही है जैसा मैंने पहले अनुमान लगाया था, यानी मध्य उत्तर प्रदेश और उत्तरी मध्य प्रदेश और बिहार झारखंड पर दबाव दृढ़ता से बना हुआ है। इसके प्रभाव के कारण वर्षा की गतिविधियों के संदर्भ में यह हवा का अभिसरण है जो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, उत्तर प्रदेश के दक्षिणी भागों में सबसे तीव्र होगा और इसलिए वर्षा की गतिविधियां बहुत भारी होंगी। यह अब थोड़ा पश्चिम की ओर बढ़ रहा है और इसके आंतरिक भाग के कारण महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरात में भारी मानसूनी बारिश और उस दिन व्यापक रूप से मध्यम बारिश की संभावना है। इस घटना के वर्षा बादलों के समूहों के राजस्थान और मध्य प्रदेश के पूर्वी जिलों और महाराष्ट्र के पूर्वी हिस्सों में प्रवेश करने की उम्मीद है, जिसके परिणाम स्वरूप दिन के दौरान कई स्थानों पर मध्यम वर्षा होगी। इसके अलावा उत्तर में पश्चिमी विक्षोभ की मौजूदगी के कारण जम्मू, कश्मीर, पंजाब, हरियाणा के उत्तरी हिस्सों में मध्यम से भारी बारिश होने की संभावना है। आगे चौथे और पांचवें अगस्त के लिए सटीक मौसम पूर्वानुमान है। अगर हम मौसम प्रणाली पर नजर डालें तो पता चलता है कि मजबूत मौसम प्रणाली उत्तर पश्चिम दिशा की ओर बढ़ रही है। इसके कारण यह देखा गया है कि आज राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, उत्तर प्रदेश के कई हिस्सों और बिहार और मध्य प्रदेश के ऊपरी हिस्सों में दो अलग अलग हवाओं का अभिसरण हुआ है। दिन के दौरान कई जगहों पर भारी बारिश की गतिविधियां बढ़ेंगी। राजस्थान राज्य के अधिकांश पूर्वी जिलों, विशेषकर दक्षिण पूर्वी जिलों में उच्च वर्षा गतिविधि देखी जाएगी। इस बीच उत्तर प्रदेश के पूर्वी हिस्सों में इस दिन व्यापक गरज के साथ बारिश की गतिविधियां बढ़ेंगी। खासकर 5 अगस्त को महाराष्ट्र के उत्तरी हिस्सों, कर्नाटक, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, झारखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल के दक्षिणी हिस्सों में गरज के साथ बारिश होने की संभावना है। 5 अगस्त को राजस्थान के पश्चिमी जिलों में बहुत भारी बारिश की गतिविधि होने की संभावना है, क्योंकि यह घटना जारी रह सकती है। आगे 6 और 7 अगस्त के लिए मौसम का पूर्वानुमान है। मौसम प्रणाली के संबंध में मजबूत निम्न दबाव प्रणाली पश्चिमी दिशा की ओर बढ़ रही है और पाकिस्तान की सीमा पर व्याप्त है, इसलिए राजस्थान और गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक और मध्य प्रदेश के तटीय क्षेत्रों में व्यापक वर्षा जारी रहेगी। झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, पश्चिम बंगाल में 6 और 7 अगस्त को गरज के साथ मध्यम बारिश होगी। 6 और 7 अगस्त को ओडिशा और पश्चिम बंगाल के तट पर बंगाल की खाड़ी में एक नया मानसून सिस्टम बनने की उम्मीद है। इसके थोड़ा मजबूत होने और पश्चिम उत्तर पश्चिम उत्तर की ओर बढ़ने की उम्मीद है। इस प्रकार हम देखते हैं कि बारिश 7 अगस्त की दोपहर से ओडिशा, झारखंड, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल तक पहुंच जाएगी और केवल पश्चिम मध्य उत्तर प्रदेश तक पहुंच जाएगी। इस बारिश की घटना में हाल की घटनाओं की तुलना में अधिक वर्षा होने की संभावना है।
इस समय महाराष्ट्र, कर्नाटक, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, उत्तराखंड में दक्षिण पश्चिम मानसून के कम तीव्र होने की अधिक संभावना है। हालांकि कुछ स्थानों पर मध्यम बारिश की घटनाएं और हल्की बारिश की घटनाएं जारी रहेंगी। 8 अगस्त के लिए अगला और अंततः सटीक विस्तृत मौसम पूर्वानुमान, जैसा कि हमने पहले कहा था, उस दिन ऊपरी निम्न दबाव थोड़ा मजबूत हो गया है और उत्तर उत्तर पश्चिम की ओर बढ़ते हुए गहरे निम्न दबाव में बदल गया है और छत्तीसगढ़, झारखंड, उत्तर प्रदेश और उत्तर प्रदेश के क्षेत्रों में जोरदार रूप से जारी है। इसके प्रभाव से मध्य प्रदेश में दो अलग अलग हवाओं का विलय हो गया है, जो पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश के कई हिस्सों से शुरू होकर मध्य प्रदेश के पूर्वी हिस्से से होते हुए ओडिशा तक इन दोनों हवाओं का संकेंद्रण तेज हो जाएगा। इसी समय उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार के पूर्वी हिस्सों और पूर्वोत्तर राज्यों में कुछ स्थानों पर दो अलग अलग हवाओं का संकेंद्रण तेज हो जाएगा, जिसके कारण विशेष रूप से दोपहर के बाद बहुत तेज आंधी की गतिविधि देखी जाएगी। हम अभी भी जांच कर रहे हैं। वर्तमान पूर्वानुमान के आधार पर अगस्त के मध्य में पर्वतीय घटनाओं की तीव्रता थोड़ी कम हो जाएगी, लेकिन महीने के कुछ दिनों में औसत से अधिक बारिश होगी। हम पहले से ही अगस्त में उत्तर भारत के लिए औसत से अधिक बारिश की भविष्यवाणी कर रहे हैं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। कृपया हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप इस क्षेत्र का यह वीडियो देख रहे हैं और अपने पहाड़ से संबंधित सभी प्रकार के संदेह पोस्ट करें और हम निश्चित रूप से उत्तर देंगे। मैं इस वीडियो को इसी के साथ समाप्त करूंगा। हमारे चैनल पर बने रहें। यदि आपको यह वीडियो उपयोगी लगे और पसंद आए तो कृपया लाइक, शेयर, कमेंट करें और मैं आपसे सटीक मौसम पूर्वानुमान के साथ मिलता हूं।